सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृतकक्षायां सर्वेषां स्वागतमस्ति। प्रियछात्राः, अद्य वयं नवमकक्षायाः संस्कृतं पठामः। अद्य वयं तृतीयः पाठः छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य वनानि पाठं पठामः। प्रिय छात्रों, आज हम अपने पाठ्यपुस्तक सलीला के तृतीय पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य वनानि। छत्तीसगढ़ प्रदेश के वनों के विषय में जानेंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं कि वनों का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। वन हमारे पर्यावरण को संतुलित करता है और वनों के माध्यम से ही हमारी दैनिक दिनचर्या की बहुत सारी चीज़ें पूरी होती है। तो चलिए हम पाठ पढ़ना शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ प्रदेशः वनानां दृष्ट्या समृद्धः वर्तते। छत्तीसगढ़ प्रदेशः, जो छत्तीसगढ़ प्रदेश है, हमारा प्रदेश है, वह वनानाम, वनों की दृष्टिया, दृष्टि से समृद्धः वर्तते, समृद्ध वर्तते है। छत्तीसगढ़ प्रदेश वनों के दृष्टि से समृद्ध है, अर्थात छत्तीसगढ़ में बहुतायत मात्रा में वनों की उपलब्धता है। छत्तीसगढ़स्य सकल क्षेत्रफलस्य चतुर्चत्वारिंशत् दशमलव द्वि प्रतिशतानि क्षेत्राणि वनाच्छादितानि सन्ति। छत्तीसगढ़स्य, छत्तीसगढ़ का सकल क्षेत्रफलस्य, जो सकल क्षेत्रफल, जो छत्तीसगढ़ का जो सकल संपूर्ण क्षेत्रफल है, उसका चौवालीस दशमलव दो प्रतिशत वनों से आच्छादित है। वनाच्छादितानि वन, वनेन आच्छादितानि, वनाच्छादितानि सन्ति हैं। एतानि वनक्षेत्राणि राष्ट्रस्य वनक्षेत्राणाम् अनुमानितं द्वादश दशमलव षड्विंशति प्रतिशतानि।
ये जो एतानी, अर्थात ये जो छत्तीसगढ़ का वन प्रदेश है, वह राष्ट्रस्य, राष्ट्र के वन क्षेत्राणाम, वन क्षेत्र फल का, अर्थात वन क्षेत्र का अनुमानित लगभग बारह दशमलव छब्बीस प्रतिशत है। अर्थात जो हमारा भारत देश है और भारत देश में जितने वन प्रदेश हैं उनमें से लगभग बारह प्रतिशत, बारह दशमलव छब्बीस प्रतिशत वन हमारे छत्तीसगढ़ में उपलब्ध है। वनम अस्माकं महान निधि अस्ति। वनम, वन अस्माकं हमारा महान निधि, महान निधि है। वन हमारी बहुत बड़ी निधि अर्थात संपत्ति, धन। वन हमारा बहुत बड़ा धन है। न केवलम वनानाम रमणीयता मनांसी रंजयति, न केवलम वनानाम रमणीयता, न केवल वनों की सुंदरता, वनों की रमणीयता केवल मन को ही नहीं रंजित करती, मन को ही नहीं आनंद देती है, अपितु अनेन पर्यावरणमपि सुरक्षितं भवति। जो ये वन है, ये वनों से केवल हमारे मन का मनोरंजन ही नहीं होता है, अपितु इन वनों के माध्यम से ही हमारे, हमारा पर्यावरण भी सुरक्षित होता है। ये घटकाः पारिस्थितिक तंत्रम प्रभावयन्ति, तेषु घटकेषु वनम सर्वप्रमुखमस्ति। ये घटकाः, ये अर्थात जो घटकाः, घटक, जो घटक पारिस्थितिक तंत्रम, पारिस्थितिक तंत्रम एक नया शब्द दिख रहा है, पारिस्थितिक तंत्रम कहते हैं पर्यावरण तंत्र को। पर्यावरण का जो तंत्र है और उसके जो घटक हैं, जो हमारे पर्यावरण में बहुत सारे घटक हैं और सभी घटक कुछ न कुछ प्रभाव करते हैं, है ना, प्रभावयंती, प्रभाव करते हैं। तेषु घटकेषु, उन घटकों में से वनम सर्वप्रमुखमस्ति, वन की सबसे अधिक प्रमुखता है, वन सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। हमारे पर्यावरण में जिन घटकों का बहुत अधिक महत्व होता है, जिनके माध्यम से, जिन घटकों के माध्यम से हमारा पर्यावरण का निर्माण हुआ है, उस, उन उन घटकों में से वन का अत्यधिक महत्व होता है। वस्तुतः वनम वसुधरायाः सुरक्षा वलयमस्ति। वस्तुतः यदि हम ऐसा कहें कि वन ही, जंगल ही वसुधरायाः, वसुधरा अर्थात इस पृथ्वी का सुरक्षा वलयमस्ति, सुरक्षा वलय अर्थात सुरक्षा का कवच अस्ति है। ये जो वन है, ये जो जंगल है, ये जंगल ही हमारे, हमारी पृथ्वी के, हमारी पृथ्वी का सुरक्षा वलय है, सुरक्षा कवच है। अर्थात इन वनों के माध्यम से ही हमारी पृथ्वी की सुरक्षा होती है। वृष्टेः मुख्य कारणम वनमेव अस्ति। वृष्टेः, वृष्टि का, बरसात का मुख्य कारण, प्रमुख कारण वनमेव अस्ति, वनम एव अस्ति, वन ही है। जो बारिश होती है, बरसात होती है, उसका मुख्य कारण वन ही है। हमने पढ़ा है ना कि वन जंगल बादलों को आकर्षित करते हैं। इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि वृष्टेः मुख्यम कारणम वनमेव अस्ति। इदम शुद्धम वायुम प्रददाति। इदम यह यह कौन? वन, जंगल, शुद्धम वायुम, शुद्ध वायु प्रददाति, प्रदान करता है। ये जो जंगल है, ये इस प्रकृति को, ये जो जंगल है, वे उन जंगलों से ही हमें शुद्ध वायु की प्राप्ति होती है। मृत्तिकायाः अपर्दनम न्यूनीकरोति। मृत्तिकायाः, मृत्तिका अर्थात मिट्टी, मिट्टी आप जानते हैं ना? हाँ, मिट्टी का, मृत्तिकायाः मिट्टी का अपर्दनम, अपर्दन कटाव, न्यूनीकरोति, रोकता है। अर्थात ये जो वन है, ये जो जंगल है, वो मिट्टी के कटाव को भी रोकता है। हम देखते हैं ना, नदी नालों के किनारे नदी का जल जब प्रवाह से, वेग से बहता है तो धीरे-धीरे उसके आसपास की मिट्टियां जो है नदी के प्रवाह के कारण बह बह करके नदी में समाहित होती जाती है और नदी का जो भाग है वो चौड़ा होते जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि जब वन होते हैं, पेड़ होते हैं, तो उन पेड़ों के जड़ जो हैं वो जमीन में मिट्टी को पकड़ करके रखते हैं, तो इससे मिट्टी का अपरदन नहीं होता है। तो मिट्टी के अपरदन को रोकने में भी वन का बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। जगतः तापमानस्य निरंतर जगतः तापमानस्य नियंत्रणं करोति। जगतः इस संसार के तापमानस्य तापमान का नियंत्रणम नियंत्रण करोति करता है। कौन? वन। जंगल जो है, अभी हमने पढ़ा ना कि ये हमें शुद्ध वायु प्रदान करता है, तो शुद्ध वायु के साथ साथ जंगलों से निकलने वाली जो आ, हवा होती है वो शीतल होती है, ठंडी होती है। इसीलिए हम जब आ, पेड़ों के बीच से जब हम रास्ते में गुजरते हैं तो हमें ठंडकता का एहसास होता है। तो वृक्षों से, जंगलों से हमें ठंडी वायु की प्राप्ति होती है और इन्हीं ठंडी वायु के कारण ही इस संसार का तापमान, गर्मी नियंत्रण होता है। तापमानम तापमानस्य नियंत्रणम करोति। तो ये जो जंगल है ये संसार के इस भूमंडल के तापमान का नियंत्रण करता है। अतएव वन संरक्षणम अत्यावश्यकम अस्ति। अतएव इसीलिए ही वन संरक्षणम, वनों का संरक्षण अत्यावश्यकम अस्ति। यहां देखिए अत्यावश्यकम अस्ति, यहां तीन शब्द हैं, अति धन आवश्यकम धन अस्ति, अत्यावश्यकम अस्ति, यहाँ पे संधि हुआ है। तो अति आवश्यक है, तो वनों का संरक्षण बहुत आवश्यक है, बहुत नितांत जरूरी है। विविधाभिः वन संपद्भिः संपन्नानि वनानि प्रदेशे विद्यन्ते। विविधाभिः, विविधाभिः अर्थात विविध प्रकार के वन संपद्भिः, वन संपत्तियों से। देखिए वन भी एक प्रकार का हमारा संपत्ति है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि वनों से भी हमारे जो जंगल में निवास करने वाले वनवासी लोग हैं, उन वनवासी लोगों का भी जीवन निर्वाह, जीवन का निर्वाह वनों के माध्यम से ही होता है।
है ना? इसलिए यहाँ पे यह बताया जा रहा है कि विविधा भी वन संपद भी संपन्नानि वनानि प्रदेशे विद्यन्ते। प्रदेशे, इस प्रदेश में, कौन से प्रदेश में? छत्तीसगढ़ प्रदेश में विविध प्रकार के, अनेक प्रकार के वन संपदाएँ, विविध प्रकार की वन संपदाओं से संपन्न हमारा प्रदेश है। अर्थात हमारे इस प्रदेश के वनों में विविध प्रकार के वन संपदाएँ विद्यमान हैं। विद्यन्ते अर्थात विद्यमान हैं। हमारे छत्तीसगढ़ के वनों में बहुत प्रकार की वन संपदा उपलब्ध है। विधिक प्रबंध दृष्टिया वनानि त्रिवर्गेषु विभक्तानि। विधिक विधिक प्रबंधन दृष्टिया, विधि विधि कहते हैं नियम को, तो नियमों के प्रबंधन के दृष्टि से, प्रबंधन के दृष्टि से, संरक्षण करने के दृष्टि से, नियम के अनुसार वनानी वनों को, वनानी वनों को त्रिवर्गेषु तीन भागों में, त्रिवर्गेषु तीन भागों में विभक्तानि, विभक्त किया गया है, बांटा गया है। प्रबंधन के दृष्टि से, नियमानुसार प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है। आइए देखते हैं ये कौन-कौन से तीन भाग हैं। आरक्षितम वनम, दूसरा है संरक्षितम वनम और तीसरा है अवर्गीकृत वनम। ठीक है, तो ये तीन भाग है वनों के, कौन-कौन से? आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। तो चलिए अब देखते हैं इन तीनों भागों को, थोड़ा पढ़ते हैं, समझते हैं ये क्या कहना चाह रहे हैं। आरक्षितम वनम, आरक्षित वन है ना, आरक्षित वन किसे कहते हैं? आरक्षित वनस्य प्रबंधनम सुव्यवस्थितम भवति। जो आरक्षित वन होते हैं इसका प्रबंधन सुव्यवस्थित होता है, बहुत व्यवस्थित होता है। जो आरक्षित वन होते हैं ना, उसका प्रबंधन बहुत ही सुंदर और अच्छे ढंग से किया जाता है।
अस्य सुरक्षायाः विकासस्य च निश्चिताः योजनाः भवन्ति। और इन अस्य, इसका इसका किसका? आरक्षित वनों का, है ना, सुरक्षायाः, सुरक्षा का, इन आरक्षित वनों को सुरक्षित रखने का और विकासस्य, विकास का, च च माने और, निश्चिताः योजनाः भवन्ति, निश्चित योजनाएँ होती हैं। इन जो, ये जो आरक्षित वन होते हैं इनकी प्रबंधन सुव्यवस्थित होता है और इनका, इन वनों का सुरक्षा और विकास के लिए निश्चित योजनाएँ होती हैं। शासन के द्वारा एक निश्चित योजनाएँ होती हैं। तो योजनाबद्ध ढंग से इन वनों का, इन आरक्षित वनों का सुरक्षा और विकास किया जाता है। राष्ट्रीयोद्यानम अभयारण्यम च आरक्षितम वनम एव स्तः। तो अब यहाँ पे ये बता रहे हैं कि आरक्षित वन के अंतर्गत क्या-क्या आता है। तो यहाँ पे बताया कि राष्ट्रीय उद्यानम, हम जानते हैं ना राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय उद्यान और अभयारण्य, ये जो दो हैं ये आरक्षित वन के अंतर्गत आते हैं। राष्ट्रीयोद्यानम, यहाँ पर देखिए दो शब्द हैं, राष्ट्रीय और उद्यान, यहाँ पर संधि हुआ है राष्ट्रीयोद्यानम। अभयारण्य, अभयारण्य का अर्थ यदि हम देखेंगे तो अर, यहाँ भी दो शब्द है, अभय धन अरण्य। तो अभय कहते हैं न भयम अभयम, अर्थात जहाँ भय नहीं है, जहाँ वन्य जीवों को किसी प्रकार का भय नहीं है। अरण्य, अरण्य का मतलब होता है जंगल, है ना, तो अभय रहित अरण्य, तो दोनों शब्द जब मिले हैं तो यहाँ भी एक दीर्घ स्वर संधि हुआ है, अभय धन अरण्य अभयारण्य। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये आरक्षित वन अब समझ में आ गया होगा। तो बच्चों, अभी हमने आ, ये पढ़ा कि आरक्षित वन में राष्ट्रीय उद्यान और अभयारण्य आते हैं। आपको पता है हमारे छत्तीसगढ़ में भी राष्ट्रीय उद्यान है। कौन सा? हाँ, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, यह हमारे छत्तीसगढ़ के बस्तर प्रांत में स्थित है और बहुत प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान है। इसके साथ साथ बहुत सारे अभयारण्य हैं, है ना। तो कोई आप नाम जान रहे हैं? हाँ, बार नयापारा अभयारण्य और भोरमदेव अभ्यारण्य। हाँ, तो ये जो अभ्यारण्य है, इस प्रकार से और भी बहुत सारे अभ्यारण्य हमारे छत्तीसगढ़ में विद्यमान हैं। चलिए अब हम संरक्षित वन की ओर चलते हैं और जानते हैं कि संरक्षित वन किसे कहते हैं। संरक्षितम वनम, संरक्षित वन, संरक्षित वने संरक्षणेन सह उत्पादनाय गतिविधयः क्रियान्विताः भवन्ति। संरक्षित वने, संरक्षित वन में संरक्षणेन सह, संरक्षण के साथ, संरक्षित वन में संरक्षण के साथ। संरक्षण का मतलब अच्छे से रक्षा, वनों की सुरक्षा। तो संरक्षित वन में वनों के सुरक्षा के साथ साथ, सह मतलब साथ साथ, उत्पादनाय गतिविधयः क्रियान्विताः, उत्पादनाय उत्पादन के लिए, उत्पादन अर्थात वनों से प्राप्त वनोपजों की उत्पादन के लिए, है ना, वनों, वनोपज प्राप्ति के लिए गतिविधयः, बहुत सारी गतिविधियां, बहुत सारी क्रियाकलापें क्रियान्विताः भवन्ति, क्रियान्वित होते हैं। अभी देखिए, अभी यहां पे आया कि उत्पादन आया, तो आपको पता है कि वनोपज का उत्पादन, अच्छा हमारे छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से वनोपज, वनोपज की प्राप्ति होती है? हाँ देखिए, हमारे छत्तीसगढ़ में तेंदुपत्ता, चार, मऊहा, लाख, है ना, इमली आदि बहुत सारे वनोपज हैं जो हमारे देश की संपत्ति भी हैं, हमारे वनों की संपत्ति है और इन्हीं संपदा से ही हमारा प्रदेश संपन्नता को प्राप्त करता है। यहां एक शब्द आया भवंती, ये भूधातु लट लकार, लट लकार वर्तमान काल का है ना। लट लकार का प्रयोग कौन से काल में होता है? वर्तमान काल में, और इसका प्रथम पुरुष बहुवचन है। रूप चलता है भवती, भवतः, भवंती। वन विभागः योजनानुसारं वैज्ञानिक विधिना वनोत्पादं प्राप्नोति।
और इन संरक्षित वनों में वन विभाग वन विभाग के जो कार्यकर्ता हैं, वन विभाग के जो कर्मचारी हैं, वो योजना अनुसारम योजना अनुसारम, योजना के अनुसार से, अर्थात योजनाबद्ध तरीके के द्वारा वैज्ञानिक विधिना, वैज्ञानिक विधि से, वैज्ञानिक विधिना, वैज्ञानिक विधि से वनोत्पादम, वनों के उत्पाद को, वनों से उत्पन्न पदार्थों को प्राप्नोति, प्राप्त करता है। प्राप्नोति अर्थात प्राप्त करता है। तो ये जो वन विभाग है, यहाँ संरक्षित वनों में जो वन विभाग है, ये क्या करते हैं? विविध प्रकार के जो उत्पादन के लिए योजनाबद्ध तरीके से योजना बना करके वैज्ञानिक विधि के द्वारा वनोत्पाद को प्राप्त करते हैं। आप जानते हैं ना कि छत्तीसगढ़ में कोशा का उत्पादन होता है। कोशा, है ना? कोसा, उससे एक कपड़े का निर्माण होता है, कोसा वस्त्र का निर्माण होता है। तो कोसा प्राप्ति के लिए वैज्ञानिक विधि से संरक्षण कोसे के कीड़े, कीटों को संरक्षित करके उनके, उनसे आ, कोशा प्राप्त किया जाता है है ना? और इसी प्रकार से शहद की भी प्राप्ति होती है। मधुमक्खियों का पालन करते हुए वैज्ञानिक विधि से शहद की प्राप्ति होती है और फिर उनका शोधन करके आ, बाजार में उपलब्ध कराया जाता है। इसलिए यहाँ पे ये बताया गया कि वन विभाग योजनानुसारम वैज्ञानिक विधिना वनोत्पादम प्राप्नोति, है ना? अब और अत्र उत्पादनेन सह वन संरक्षणम प्रथम लक्ष्यमस्ति। अत्र यहाँ, यहाँ कहाँ? संरक्षित वनों में, है ना? उत्पादनेन सह, उत्पादन के साथ साथ, है ना? वन संरक्षणम प्रथमम लक्ष्यमस्ति। वनों का संरक्षण प्रथम लक्ष्य है, है ना? अब इसका तात्पर्य यहाँ पे कदापि नहीं है कि इन संरक्षित वनों में वन विभाग के द्वारा उत्पादन किया जा रहा है, वैज्ञानिक विधि से उत्पादन कर रहे हैं। इसका तात्पर्य ये कभी नहीं है कि वनों का, वनों को नुकसान पहुंचाए। इसलिए यहाँ पे बताया गया कि उत्पादन के साथ साथ, उत्पादन के साथ साथ वनों का संरक्षण पहला लक्ष्य है, है ना? वनों को बिना नुकसान पहुंचाए उन वनों से उत्पादन की प्राप्ति ये प्रथम लक्ष्य होता है शासन का। तो बच्चों, आपने अभी आरक्षित वन और संरक्षित वन के विषय में जाना। अब देखते हैं अवर्गीकृतम वनम। अवर्गीकृत वन किसे कहते हैं? तो देखते हैं वनभूमेः व्यवस्थापन समये यस्य वनक्षेत्रस्य वर्गीकरणं नाभवत् तदैव अवर्गीकृत वनम। तदैव अवर्गीकृत वनम। अर्थ देखते हैं वन भूमेः वन भूमि में जो जंगल की जो भूमि है, उन जंग, उन जंगल की भूमियों में, उन जंगल की भूमि में व्यवस्थापन समय, जब उन वनों का व्यवस्थापन किया गया, है ना, उन वनों का वर्गीकरण किया गया, उस समय यस्य वन क्षेत्रस्य, जिस वन क्षेत्र का वर्गीकरणम, वर्गीकरण, विभाजन आरक्षित और संरक्षित रूप से जब विभाजन नहीं हो पाया, ना भवत, न अभवत, नहीं हुआ, है ना, जिन वनों का वर्गीकरण नहीं हुआ, तदैव, तत् एव, उन्हीं वनों को अवर्गीकृत वन कहा जाता है। अर्थात जिस समय वनों का, का विभाजन किया गया कि ये आरक्षित वन है और ये संरक्षित वन है, है ना, तो इन दोनों के अतिरिक्त जो भी वन क्षेत्र वन भू बचा, उन वन भू को अवर्गीकृत वन के नाम से पहचाना गया। अत्र सर्वकारेण नास्ति कोपि प्रतिबंधः। अत्र यहां, यहां कहां, अवर्गीकृत वन में सर्वकारेण सरकार के द्वारा, सर्वकारेण सरकार के द्वारा, शासन के द्वारा, नास्ति न अस्ति नहीं है, कोपि कोई भी, प्रतिबंधः प्रतिबंध, अर्थात अवर्गीकृत वनों में शासन का कोई प्रतिबंध नहीं होता है। कैसा प्रतिबंध? जैसा प्रतिबंध वर्ग आरक्षित वन और संरक्षित वन में जो शासन का प्रतिबंध होता है। आपको पता है आरक्षित वन और संरक्षित वन में शासन के बिना अनुमति के आप प्रवेश नहीं कर सकते और वहां से कोई भी पदार्थ अपनी इच्छा से लेकर नहीं आ सकते हैं।
ये सब ये नियम है वनों को संरक्षित करने का, वनोपजों को संरक्षित करने का एक शासन के द्वारा बनाया गया नियम है, है ना। अब ये जो अवर्गीकृत वन है, यहाँ पर शासन का कोई प्रतिबंध नहीं होता है। अर्थात इन वनों में पशुओं को चराने के लिए जा सकते हैं और थोड़ी बहुत आवश्यकता अनुसार सूखी लकड़ियों का संग्रह कर सकते हैं, परंतु सूखी लकड़ियों का जो पेड़ से टूटकर गिरे हुए लकड़ी हैं, इनका संग्रहण किए करने की स्वतंत्रता होती है। देखते हैं आगे, अस्मिन वन क्षेत्रे जनार्थम काष्ठ संग्रहणस्य पशुचारणस्य च स्वतंत्रता अस्ति। अस्मिन वन क्षेत्रे, इस वन क्षेत्र में, कौन से वन क्षेत्र में? अवर्गीकृत वन क्षेत्र में, अवर्गीकृत वन क्षेत्र में जनार्थम, लोगों के लिए, जन धन अर्थम, लोगों के लिए, लोगों के लिए काष्ठ संग्रहणस्य, है ना, काष्ठ, काष्ठ कहते हैं लकड़ी को, लकड़ी संग्रह करने का, संग्रहणस्य संग्रहण करने का। अभी मैं बताया ना कि किसी हरे पेड़ को काटने का नहीं, जो पेड़ से टूटकर सूखे डालियां जो गिरी हुई होती हैं, सूखे, सूखी लकड़ियां जो, अ, पड़ी हुई होती हैं, ऐसे लकड़ियों का संग्रहण किया जा सकता है। परंतु पेड़ काटने की अनुमति अवर्गीकृत वनों में भी नहीं होती है और पेड़ों को काटना अच्छी बात नहीं है। अभी हमने पढ़ा ना कि इन पेड़ पौधों से हमें ऑक्सीजन की प्राप्ति होती है, प्राणवायु की प्राप्ति होती है और हमारे पर्यावरण के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। तो इस आधार पे हमें पेड़ों को कदापि नहीं काटना चाहिए। पेड़ों की जो डालियां सूख कर गिर गई है, उनका संग्रहण करने की और पशु चराने की, पशुचारणस्य, पशुओं को चराने की। आपने देखा है ना गांवों में पशुओं को लेकर के उन पशुओं को चराने के लिए, अर्थात उन पशुओं के का, का पेट भरने के लिए उनको जंगलों की ओर, अ, मैदानों की ओर ले जाया जाता है। तो इसकी स्वतंत्रता इन अवर्गीकृत वनों में होती है। छत्तीसगढ प्रदेशस्य वनानि उष्णकटिबंधीय क्षे छत्तीसगढ प्रदेशस्य वनानि उष्णकटिबंधीय श्रेण्यां वर्तन्ते।
ये जो छत्तीसगढ़ हमारा प्रदेश है ना, इस प्रदेश में जो वन है वो कौन से श्रेणी के हैं? उष्ण कटिबंध। उष्ण कटिबंध ये एक वैज्ञानिक नाम है। आप जब भूगोल पढ़ते हैं तो इनके विषय में जानते हैं, है ना। उष्ण कटिबंधीय श्रेणी के वन हमारे छत्तीसगढ़ में है, या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो छत्तीसगढ़ के वन हैं वो उष्ण कटिबंधीय श्रेणी के वन हैं। एतानि वनानि अति गहनानि सन्ति। एतानि वनानि, जो ये हमारे छत्तीसगढ़ के जो वन हैं, एतानि, ये एतानि का मतलब ये, वनानि वन, संति हैं, जो हमारे छत्तीसगढ़ के जो ये वन हैं ये कैसे हैं? अति गहनानि संति। अति, अति मतलब बहुत, गहनानि गहन, सघन, है ना, गहन सघन अर्थात बहुत घना, संति है। छत्तीसगढ़ का वन बहुत घना वन है। वनानाम गहनादेव काची, वनानाम गहनादेव कानिचित क्षेत्राणि तु दुर्गमानि। गहनाद एव, वनानाम गहनात एव, वनों की गहनता घनापन होने के कारण ही, गहनात एव घने होने के कारण से ही जो हमारे छत्तीसगढ़ के जो वन हैं वो बहुत घने हैं और इन्हीं घने वनों के कारण से ही कानिचित कुछ क्षेत्राणि क्षेत्र तु दुर्गमानि दुर्गम है। हमारे छत्तीसगढ़ के जो वन है वो बहुत घने हैं और इन्हीं घने वनों के कारण से ही कुछ स्थान ऐसे हैं, कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो बहुत दुर्गम है, है ना। आपने अबुझमाड़ का नाम सुना है? बस्तर प्रांत के अंतर्गत नारायणपुर जिला है और उसमें अबुझमाड़ नाम का एक क्षेत्र है जो बहुत घना क्षेत्र है। इसमें लोगों का आना जाना संभव नहीं है। इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि गहनता के कारण से, घनेपन के कारण से ही कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ लोगों का जाना संभव नहीं है। इसलिए यहाँ कहा गया दुर्गमानी, है ना, जहाँ जाना कठिन है।
उसको दुर्गम कहते हैं। प्रदेशस्य उत्तर दक्षिण भागयोः सघनानि वनानि सन्ति। प्रदेशस्य, इस प्रदेश के, इस छत्तीसगढ़ प्रदेश के उत्तर और दक्षिण भाग में, है ना, उत्तर अर्थात सरगुजा संभाग और दक्षिण में बस्तर संभाग, ये जो दो संभाग हैं, सरगुजा और बस्तर भाग जो है, संभाग जो है, ये इनमें सघनानि वनानि सन्ति, इन दोनों क्षेत्रों में बहुत घने जंगल हैं। सघनानि वनानि, घने जंगल संति हैं, परंतु मध्य भागे विरलान, परंतु मध्य भागे विरलानी, परंतु जो ये मध्य भाग है ये विरल है, अर्थात मध्य जो क्षेत्र है छत्तीसगढ़ का उसमें उतने घने जंगल नहीं है, परंतु जंगल हैं, वन की उपलब्धता है। एतेषां विशेषता अस्ति यत् तानि सर्वाणि पर, पर्णपाती वनानि सन्ति। और जो यहाँ के जो वन हैं इनके बारे में बता रहे हैं। पहले बताया गया कि यहाँ का जो वन है वो उष्णकटिबंधीय वन है, है ना, उष्णकटिबंधीय श्रेणी के वन है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि एतेषां विशेषता अस्ति यत् तानि सर्वाणि पर्णपाती वनानि सन्ति, है ना, कि एतेषां इन वना, एतेषां वनानाम, इन वनों की विशेषता, विशेषता अस्ति, विशेषता है, इन वनों की विशेषता है। छत्तीसगढ़ राज्य की जो वन है इनकी अपनी एक विशेषता है। क्या? यत की तानि सर्वाणि, वे सभी, तानि सर्वाणि, वे सभी, वे सभी कौन? वन। छत्तीसगढ़ राज्य के वे सभी वन कैसे हैं? पर्णपाती, पर्णपाती अर्थात अपने पत्तों को गिरा देने वाली, पर्ण मतलब पत्ता, पाती मतलब गिराने वाली, अर्थात आ, ये छत्तीसगढ़ राज्य के जो वन है वो पर्णपाती वन के है। तत्र मुख्यतः वृक्षाणाम द्वे प्रजाति स्तः, और तत्र वहां, वहां कहां? छत्तीसगढ़ राज्य में। वृक्षाणाम वृक्षों की द्वे प्रजाति, कितने प्रजाति? द्वे, दो प्रजातियां हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में जो वन है उन वृक्ष हैं, छत्तीसगढ़ राज्य में जो वृक्ष हैं उन वृक्षों की दो प्रजातियां पाई जाती है। साल, सालह, सागौनश्च, एक है साल और दूसरा सागौन। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ में जो वृक्ष है वो कौन-कौन सी प्रजातियों के हैं। प्यारे बच्चों, हमने अभी पढ़ा कि छत्तीसगढ़ में जो वृक्षों की प्रजातियां हैं वो दो प्रकार की प्रजातियां हैं, एक साल और दूसरा सागौन। साल जिसको हम लोकल छत्तीसगढ़ की भाषा में सरई कहते हैं, है ना, सरई। और ये जो साल है ये छत्तीसगढ़ का कौन सा वृक्ष है? हाँ, राजकीय वृक्ष कहलाता है जी। ठीक है, तो आ, हमारे छत्तीसगढ़ में वृक्षों की दो प्रजातियां मुख्य रूप से हैं, साल और सागौन। अन्याः प्रजातयः अपि सन्ति, अन्याः अन्य प्रजातयः प्रजातियों के वृक्ष अपि भी सन्ति हैं। माने इन दो प्रजातियों के अलावा, साल और सागौन के अलावा और भी बहुत सारी प्रजातियों के वृक्ष यहाँ पे पाए जाते हैं, जैसे खदिरः, तेंदुः, वंशः, आमलकी, साजा, बीजा, धवरा, कर्रा, हल्दू, मधुकश्चेति, है ना। देखिए खदिरः, खदिरः कहते हैं खैर, खैर, खैर जानते हैं? पान खाते हैं ना, उसमें एक लाल रंग का लगता है कत्था जिसको कहते हैं, उसको संस्कृत में खदीरह कहते हैं। दूसरा तेंदुहु, तेंदु, तेंदु फल आपने देखा है ना, हाँ। और वंशः, वंश, बांस, बांस का पौधा है ना। और आमलकी, आमलकी कहते हैं आंवले को, हाँ, आंवले का मुरब्बा सबको पसंद है ना, आंवले का अचार, हाँ, ये ये सारी चीजें आंवला हमें जंगलों से प्राप्त होता है। साजा, ये एक वृक्ष है। बीजा, है ना, साजा बीजा, ये इमारती लकड़ियों में इनकी गिनती होती है, है ना। धवरा, कर्रा, कर्रा एक फल होता है, बस्तर क्षेत्र में पाया जाता है। हल्दू, ये भी एक फल है। और मधुकश, मधुकः च इति, मधुकश्चेति, इसको अलग अलग करेंगे तो ये कैसे होगा? मधु, मधुकः च इति, तीनों को मिलाएंगे तो मधुकश्चेति, है ना। मधुकः कहते हैं मऊहा को, है ना। मऊहा आपने देखा है ना, सुना भी है, हाँ। तो मऊहा, ये इन सब प्रकार के वृक्षों की प्रजातियां हमारे छत्तीसगढ़ में पाई जाती हैं। उपलब्धासु वनस्पतिषु औषधि पादपाः प्रचुर मात्रायाम उपलभ्यन्ते। उपलब्धासु, उपलब्ध, उपलब्धासु मतलब उपलब्ध, जो छत्तीसगढ़ के वनों में उपलब्ध वन वनस्पतियां हैं, उपलब्ध वनस्पतियां हैं, उन वनस्पतियों में औषधि पादपाः प्रचुर मात्रायाम उपलभ्यन्ते। औषधि पादपाः, औषधि पादपाः अर्थात ऐसे पौधे जिनका उपयोग औषधि के रूप में, दवाई के रूप में किया जाता है, उनको कहते हैं औषधि पादपाः। पादप मतलब पौधा, औषधि अर्थात औषधि जिससे दवाई का उपयोग किया जाता है। बहुत सारे वृक्ष पौधे हैं जिनको हम औषधि के रूप में प्रयोग करते हैं, है ना। चिरायता आपने नाम सुना है, हाँ, चिरचिरा, चिरायता, है ना, गिलोय आदि बहुत सारी वन पादप हैं जो औषधि के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। तो जो छत्तीसगढ़ में उपलब्ध वनस्पतियां हैं, उन वनस्पतियों में से बहुत सारा प्रचुर मात्रा में, बहुत अधिक मात्रा में औषधि के पौधे उपलभ्यन्ते, प्राप्त होते हैं। प्रदेशस्य बहवः उद्योगाः, प्रदेशस्य बहवः उद्योगाः वनोत्पादने एव अवलंबिताः। प्रदेशस्य, इस प्रदेश के, किस प्रदेश के? छत्तीसगढ़ प्रदेश के। बहवः उद्योगाः, बहुत सारे उद्योग, है ना, बहुत सारे उद्योग। उद्योग मतलब कारखाने, जहां से वस्तुओं का उत्पादन होता है। तो छत्तीसगढ़ में बहुत सारे उद्योग वनोत्पादने एव, वनोत्पादन में ही अवलंबिता, अवलंबित हैं, अर्थात आधारित हैं। छत्तीसगढ़ के बहुत सारे उद्योग इन वनोपज पर ही आधारित हैं। वन से उत्पन्न हो, प्राप्त होने वाले जो पदार्थ हैं, उन्हीं पदार्थों से ही बहुत सारे कल कारखाने अवलंबित हैं, आधारित हैं। यथा जैसे काष्ठम, काष्ठ, लकड़ी का जो उद्योग है, लकड़ी का जो उद्योग है, वो वन पर ही आधारित है। दूसरा करगदम, करगद करगद कहते हैं कागज़ को। आपकी किताब किससे बना है? कागज़ से बना है। आपकी कॉपी कागज़ से बनी है। तो ये कागज़ भी जो है वो आ, लकड़ी से ही बनता है है ना? इसलिए वनो वनोपज की सहायता से ही कागज़ की का निर्माण होता है। और कागज़ निर्माण के लिए जो उद्योग है वो किस पर आधारित है? वन पर आधारित है है ना? ठीक है। हरितकी हरितकी कहते हैं हर्रा हर्रा, है ना? एक पदार्थ होता है हर्रा, ठीक है? ए, एक फल होता है हर्रा, जो औषधि के रूप में उपयोग में लाया जाता है। वंश वंश कहते हैं बाँस को, खदिरह, खदिर कहते हैं खैर को, कत्था, ये सब, इन सब का एक उद्योग है। इन सब जो वृक्ष है या इनके फल हैं, इनसे उद्योग संचालित होते हैं, जिनसे विभिन्न प्रकार के वस्तुओं का निर्माण होता है है ना? इसलिए यहाँ पे कहा गया कि वनोत्पाद से ही प्रदेश के बहुत सारे उद्योग आधारित हैं। वनानि एतानि जनेभ्य आजीविकायाः साधनानि सन्ति। वनानि एतानि वनानि, ये सारे वन जो ये छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत जो वन है, वो सभी वन जनेभ्य लोगों के लिए, है ना, आजीविकायाः साधनानि सन्ति, आजीविका के साधन है। कैसे आजीविका के साधन है? अच्छा, आपने देखा है, आपने सुना होगा कि तेंदु पत्ता संग्राहक ये कौन होते हैं? वनवासी होते हैं, जो वनों में जाकर के तेंदु के पत्तों को तोड़ तोड़ करके इकट्ठा करते हैं, है ना? तो अब उन तेंदु पत्तों को तोड़ने के एवज में उनको शासन से क्या प्राप्त होता है? धन की प्राप्ति होती है, है ना? और उस धन से उस आ, उन आ, वनवासियों का जीवन निर्वाह होता है, है ना? और वहां से जो कुछ कंद मूल फल आदि जो वो लोग प्राप्त करते हैं, तो उन कंद मूलों को भी वो बाजार में बेचते हैं। तो उन सब चीजों से यहाँ के जो वनवासी लोग हैं उनका आजीवन आजीविका चलता है, उनका जीविकोपार्जन होता है। इसलिए यहाँ पे कहा गया कि वनानि एतानि जनेभ्यः आजीविकायाः साधनानि सन्ति। तो ये जो वन है वो सभी वन यहाँ के लोगों के आजीविका के साधन हैं। वन्यजीवानां बहुलता विविधता च प्रदेशस्य गौरवम। वन्यजीवानां बहुलता, वन में पाए जाने वाले जो जीव जंतु हैं उनकी बहुलता, अधिकता और विविधता, और विविध प्रकार के जो यहाँ प्राणी जीव जंतु पाए जाते हैं इस छत्तीसगढ़ में, तो इनके कारण से, इन जीव जंतुओं के बहुलता और विविधता के कारण से प्रदेशस्य गौरवम, इस प्रदेश का गौरव है। छत्तीसगढ़ प्रदेश के अंदर, छत्तीसगढ़ प्रदेश के वनों में जो जीव जंतु पाए जाते हैं और इनकी अधिकता और इनकी विविधता के कारण से ही इस प्रदेश का मान सम्मान भारत के और विश्व के पटल पर बढ़ता है। एतेषाम उपलब्धता तत्क्षेत्रे वनानाम सुस्थिति द्योत्यते। एतेषाम इनका, इनका किनका, एतेषाम माने इनका, इनका किनका, वन प्राणियों का। इन वन प्राणियों के उपलब्धता के कारण से ही जो जंगली जानवर जंगल में हैं, तो ये जंगली जानवर जंगल में हैं, ये क्या बताता है? वनानाम सुस्थिति द्योत्यते, वनों की अच्छी स्थिति को बताता है, वनों की अच्छी स्थिति को बताता है, है ना? कैसे अच्छी स्थिति को बताता है? भाई जंगलों में यदि जंगली जानवर बहुत अधिक मात्रा में रह रहे हैं, अर्थात उन जानवरों के लिए वह जो वन क्षेत्र है वो सुरक्षित है, उनके आवास के लायक है, उनके रहने के योग्य है, इसीलिए तो वह रह रहे हैं, नहीं तो वो यहाँ के जंगलों को छोड़कर कहीं और चला चले जाएंगे, है ना? तो वनों, वन्य प्राणियों की उपलब्धता ही यहाँ के वन स्थिति को, वन की अच्छी स्थिति को बताता है। द्योत्यते अर्थात प्रदर्शित करता है, बताता है। एतेषु वनजीवेषु प्रमुखतः व्याघ्रः, तरक्षुः, वनमहिषः, हरिणः, सांभरः, गौरः, वनवराहः।
भल्लुकः, पर्वतसारिका, नीलगौः, चिंकारादयः चेति। अभी जो हमने पढ़ा कि यहाँ के वनों वनों में जंगली जानवरों के निवास के कारण से यहाँ का वन की स्थिति अच्छी है, ये हमको पता चलता है। और अभी जो मैंने पढ़ा वो जंगली जीवों के नाम है, प्रमुख रूप से जो पाए जाते हैं। क्या क्या? व्याघ्रः, व्याघ्रः मतलब बाघ, तरक्षुः, तरक्षु कहते हैं तेंदुआ को, वन महिषः जंगली भैंस, वन भैंसा जिसको कहते हैं, है ना, हरिणः हिरण, सांभरः सांभर, गौरः गौर, है ना, ये एक बड़ा जानवर होता है जो जंगली भैंस की तरह ही दिखता है। वनवराह, वराह कहते हैं किसको कहते हैं? हाँ, सुअर को कहते हैं, ठीक है। सुअर एक जानवर होता है ना, तो उसी को वराह कहते हैं। और वन वराह मतलब जंगली सुअर, ठीक है, जंगल में पाए जाने वाले वराह को वन वराह कहते हैं। भल्लुकः, भल्लुकः मतलब भालू, है ना। पर्वत सारिका, पर्वत सारिका, पर्वत सारिका कहते हैं पहाड़ी मैना, है ना, पर्वत सारिका पहाड़ी मैना। नील गौह नील गाय, चिंकारादय चिंकारा आदि, च इति चेति, ये सारे जानवर यहाँ के छत्तीसगढ़ राज्य में पाए जाते हैं। अब चलते हैं, देखते हैं। अब हम यहाँ पे आप लोगों से मैं कुछ पूछता हूँ, पूछूं? हाँ, तो यहाँ बहुत सारे जानवरों के नाम आपने पढ़ा, हाँ, तो आपको पता है कि छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु कौन सा है? हाँ, छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु वन महिष है ना। ये जो वन महिष है ये छत्तीसगढ़ का राजकीय पशु है। और राजकीय पक्षी के बारे में आप जानते हैं? हम्म, पर्वत सारिका, ये जो पर्वत सारिका है, पहाड़ी मैना इसको हम कहते हैं। ये ये जो पहाड़ी मैना है ये छत्तीसगढ़ का राजकीय पक्षी है, ठीक है। तो बच्चों, अभी हमने ये बहुत सारे जानवरों के नाम को संस्कृत में जाना, बहुत सारे पेड़ पौधों के नाम को संस्कृत में जाना, ये आप अपनी कॉपी में नोट करिए, क्योंकि ये आपके प्रयोज प्रायोजना कार्य के लिए काम आएगा। और वैसे ही पर्वत सारिका जो राजकीय पक्षी है, पर्वत सारिका, इसको का संरक्षण करने के लिए कांगेर घाटी में आ, किया जाता है।
तो ये जानकारी आप अपने पास रखिए क्योंकि ये आपके लिए बहुत आवश्यक है। वनमहिषः राजकीय पशु पर्वत सारिका राजकीय पक्षी च घोषितौ। ये जो वन महिष है ये राजकीय, अभी मैं बताया ना कि वन महिष राजकीय पशु है, है ना, और पर्वत सारिका राजकीय पक्षी घोषित किया गया है। इनकी अपनी एक विशेषता है, इन, इनके विशेषताओं के कारण से इनको राजकीय पशु और राजकीय पक्षी घोषित किया गया है। तो चलिए जल्दी से आप बताइए, राजकीय पशु कौन सा है? हाँ, वन महिष राजकीय पशु है और राजकीय पक्षी पर्वत सारिका, पहाड़ी मैना। ठीक। वन्य जीवानाम संरक्षणार्थम अपि वन संरक्षणम आवश्यकम। अब यहाँ पे एक अच्छी बात ये बता रहे हैं कि वन्य जीवानाम रक्षणार्थम अपि, ये जो वन्य जीव है जिनके बारे में हमने पढ़ा, इन वन्य जीवों से ही वन की सुंदरता और बढ़ जाती है। तो इन वन्य जीवों के रक्षा के लिए, इन वन्य जीव जंतु के रक्षा के लिए आवश्यक है कि वनों की रक्षा भी हो। जब वनों की रक्षा होगी तभी इन वन्य जीवों की भी रक्षा होगी। इसलिए हमें वनों का संरक्षण करना चाहिए। नूनम वनम जीवानाम आश्रय स्थलमस्ति। नूनम, नूनम अर्थात निश्चय ही, नूनम कहते हैं निश्चय ही, वनम वन, जीवानाम जीव जंतुओं के, विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं के आश्रय स्थलम अस्ति, आश्रय स्थल है। अर्थात बहुत प्रकार के जीव जंतु वनों में आश्रय लेते हैं, वनों में रह करके अपने जीवन यापन करते हैं। तस्मात् कारणात्, इस कारण से, इस कारण से प्रदेशे, प्रदेश में राष्ट्रीयोद्यानानि अभयारण्यानि च संस्थापितानि सन्ति। इसी कारण से वन्य जीवों का आश्रय स्थल ही वन है। इसी कारण से ही इन वनों को अच्छा सा एक माहौल मिले, जिस माहौल में वो निर्भय होकर के घूम सके, निर्भय होकर के रह सके, अपना जीवन यापन कर सके। अतः एव इसी कारण से ही इस प्रदेश में, छत्तीसगढ़ प्रदेश में राष्ट्रीयोद्यानानि, राष्ट्रीय उद्यानों की का निर्माण किया गया है और अभयारण्यों को स्थापित किया गया है। तो बच्चों, अभी हमने देखा राष्ट्रीय उद्यानानि, अर्थात ये उद्यानानि, ये बहुवचन का प्रयोग है है ना? उद्यानम, उद्याने, उद्यानानि, अर्थात अब इससे तो ये पता तो चल रहा है कि छत्तीसगढ़ में बहुत सारे राष्ट्रीय उद्यान हैं, है ना? तो देखो कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान हैं वो हम आज जानते हैं। छत्तीसगढ़ में गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, दूसरा इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान और तीसरा कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। ये तीन राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में स्थित हैं और इन ये तीनों जो हैं ये आ, कौन से वन में आते हैं? आरक्षित वन के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ बहुत सारे अभयारण्य भी हैं, है ना? तो अभयारण्य कौन-कौन से हैं इनको हम अभी देखते हैं। उदंती अभयारण्य जो गरियाबंद जिले के अंतर्गत आता है, सीता नदी अभयारण्य जो धमतरी जिले में है, बार नयापारा अभयारण्य ये महासमुंद जिले में है, भैरमगढ़ अभयारण्य ये बीजापुर जिले में है, पामेड़ अभयारण्य ये ये भी बीजापुर जिले में है, है ना। अचानक मार अभयारण्य, अचानक मार मुंगेली जिला में है। आपको पता है अचानक मार टाइगर रिजर्व है, यहाँ शेर के लिए, बाघ के लिए रिजर्व घोषित किया गया है। सारंगढ़ गोमर्डा अभयारण्य ये रायगढ़ जिले में है और बादलखोल अभयारण्य ये जशपुर जिले में है। सेमरसोत अभयारण्य ये सरगुजा जिले में है और तमोर पिंगला अभयारण्य ये भी सरगुजा जिले में है और भोरमदेव अभयारण्य ये कवर्धा कबीरधाम जिले में है। तो बच्चों, हमारे छत्तीसगढ़ में तीन राष्ट्रीय उद्यान और ग्यारह अभयारण्य हैं। ठीक है, कितने राष्ट्रीय उद्यान? तीन राष्ट्रीय उद्यान और ग्यारह अभयारण्य है। प्यारे बच्चों, आज हमने छत्तीसगढ़ राज्यस्य वनानि इस पाठ के अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य में जो उपलब्ध वन है और वनों की हमारे जीवन में क्या उपयोगिता है, वनों से हमें क्या लाभ होता है, इसके बारे में हमने पढ़ा। उसके बाद जो वन के प्रकार हैं, आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन, इन वनों के बारे में हमने जाना। उसके बाद वनों से प्राप्त होने वाले वनोपजों के बारे में जाना।
और साथ ही साथ हम छत्तीसगढ़ के अंत छत्तीसगढ़ में स्थित राष्ट्रीय उद्यानों के विषय में जाना और अभयारण्यों के बारे में जाना। तो बच्चों, वनों का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व होता है, तो हमें सबको वनों की रक्षा का संकल्प लेना चाहिए और हमें अधिक से अधिक मात्रा में वृक्ष का रोपण करना चाहिए, जो हमारे ही लिए, हमारे जीवन के लिए और हमारे साथ-साथ हमारे वन्य जीवों के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है।